तश्रिकाल जी तुसी देख रहे हो प्रोग्रम स्वाद आगया मैं आक आंक्षा सोड़ी दर्श को वीक चल रहे है सोखा ते स्वादिष्ट वीक स्वादिष्ट यानि की चटपटा जाइकेदार लाजवाब ते सोखा यानि की ऐसा पकवान ऐसे फूड जेड़ी की डिशीज आ सारीयां सोख्या होन गया बहुत जल्दी बन जान गया जिन्यावी डिशीज में तानों सोखा ते स्वादिष्ट वीक देविच बनाने स्खान कितना जादा समान लेकि आना पहेगा पता निये समान मिलेगा भी यह नहीं मिलेगा पर जड़ी यह सोखा ते स्वादिष्ट वीक देविच मैं तान दसूंगी ऐसी रेस्पीस जिदे इंड्रीडियंस बहुत सिंपल होंगे रेस्पीस जल्दी बनन गया जिमें की आज दी रेसिपी लगा लो आज दी रेसिपी दा नाम है राम लडू चाड ओदे वस्ते सानू चाइद है तेल मुंगी दी दाल पिज्जी होई चने दी दाल पिज्जी होई मुल्ली कद्दू कस कित्ती हुई कट्टे हुए प्याज निम्बू दा रस पुदीने दे पत्ते लसन च चने दी दाल रोस्ट कित्ती हुई हरा तनिया अद्रा खरिया मिर्चान जीरा नमक ते काला नमक पिर राम लडू चाड बनान वस्ते सब तो पहले हुन मुंगी दी दाल लवाँगे ते चने दी दाल जेडी की मैं पहला चंगी तरा पिज्जी होई है हुन लमांगे एक ग्राइंडर दा जार एदे विच पामांगे मुंगी दी दाल इन्नु में लगपग तिन तो चार कंटे पिगो के रख्या होया सी एक कप मुंगी दाल दे विच मैं पामांगी वन फोर्थ कप याने की कप दा चोथा हिस्सा चने दी दाल एना नो हुन ग्राइंड कार लन्या ते एना दी पेस्ट बना मांगे हुनने दे विच पामांगे असी नमक जीरा हरिया मिर्चा ते अद्रक एना नो फेर दुबारा ग्राइंड कार लांगे ताकि पेस्ट दे विच चंगी तरह हैं मिक्स हो जान्ट राम लड्डू चाट वास्ते मूंग दाल दी पेस्ट तयार है यानि कि साड़े लड्डूआ दा बेस्ट तयार है उन्हें एक पास से तेल गरम होनली रखांगे राम लड्डू चाट वास्ते यासी राम लड्डूआनू डी फ्राइ करने है तेल चंगी तरह गरम है बस हुन काट सेकते यासी राम लड्डूआनू डी फ्राइ करांगे झम्मू जानने ना झbie जदोसी जम्मू दे विच इक शाहर आणरा लखन पूर ते लखन पूर्दे ना पळले क्या जानदे ना नowego तेल लखन पूर्दे पल्ले ना येंट में फूमस है ना ओध तो कि लोकी ट्रेन नंच ऊ Sel 66 रुके लगहान पूर आंझे वास्टे नहीं नहीं आपके पूत कब़ाता संध और सब्सक्राइब आपके पैसेंजर दूरों आइन नहीं नहीं हो जुप से अनगे नहीं देखो किना सोना रांग आया है न दीशेप देखो नीच रिखो नीया और हम बार खाड ले नहीं अगर तुसी शाम नू करना चाने हो अपना मूँ चट पटा तिक खा करा रहा तो दे वस्ते राम लड़ू इक बहुत वदिया रेसिपी है यह इसली बन जन दिये दे वस्ते कोई खास इंग्रीडियंट्स नी चाहिए दे बहुत ही कट इंग्रीडियंट्स तिक ने सस्ते रे टंच बन जान दे राम लड़ू करारे करारे लेकिन ओई तुसी बार जाओंगे किसे रेडी ते खाऊंगे स्ट्रीट फूर्ड तौर्टे खाऊंगे ता तौनू ए दस बीर पे का महेंगे जरूरी पाऊंगे तिहों राम लड़ु दिना जेडी की सर्व हुंदिया ना बहुत वदिया चट्नी ओधे वास ते की करना है होनासी इस पुदिन्य दी चट्नी दे वी खास इंग्रीडियंस ने पुदिन्यदे पत्ते लसंदियां कलियां रोस्ट कित्ती थोड़ा जा हरातनिया, काला नमक ते एक चम्मच निम्बूदा रस हल्का जा पानी पामांगे प्रेश पुदीन दी चक्नी ते यार ने फुन कर दे बस आखरी स्टेप गर्मा गरम राम लड़ु ते यार ते इना नुट नमकीन लड़ु भी कैसे तो देखो किने सोने गोल गोल लड़ु ते यार तुसी पत्तेयां देखिया या लखनपूर्दी गाल करा तो उथे क्यां के नंव शर्व कित्दा किता जान दा कर्मा गरम राम लडो आओ अवते पाई जान दीया थंडी थंडी पुदीने दी चेक्नी मैंनों अद्धा लाग रहे है कि मैं लखनपूर कुम्रियां ते बस दे विच बैठके दून्या दे विच लखनपूर दे स्पैशल राम लड़ो खारियां उन इना ते पामांगे यसी कद्दूकस कितियां हुई या मुलियां ते बरी कटे हुए प्याज सो एत्थेजी साथी राम लड़ो चाट कम्प्लीट हुन दिया ते एना नुदेख के ना मूर देविच सची पानी आ रहे है ते ना नुखान दे बता है कि द लड़ो आ वांगू ते होल मैं भी खाननी या करारे करारे लड़ो नाल पुदीने दी चटनी उपरो मूलियां ते प्याज स्वाद आ गया शाम नू इस तो वदिया चटपटा स्नैक कुछ नी हो सकता तुसी देखो इस दिश दा एक क्विक रीकेप नोट का लो साही रस्पी सारे इंग्रीडेंट सिक्वारी पेट्टो सर्फ करो तो डिराम लड़ो चाट बनके तियार है दर्श को आज जाजी मंडे ते हुन बारी है कॉमनर स्पेशल सेग्मेंट दी जड़ा की मेरा बड़ा फेवरेट है क्योंकि मिन्यू मोका मिल दै अपने फैन्स ना मिलन दा अपने प्रोग्राम दे दर्श का नाल मिलन द अपने पर जे पॉपकॉर्ण जोन गोपी पॉपकर ते इना दा स्वाज रहे दुगना होज़ेगा जी यह बिलकुल साधी आज दी कॉमरे स्पेशल रेसिपी यह गोपी पॉपकॉर्ण जेडी सानुपे जी चरण जी ने सश्री करणी जी बहुत-बहुत सवागत है अजिए लेकर ट लिड़ों Orbán कीश दॉपकॉर्ण गोपी, बही, मैदा, ब्रेड क्रंब्स, नमक, मिक्सड़ब्स, काली मिर्च पाउडर ते चिल्ली सॉस. अजी आजी सब तो पहले हुना? अजी. गोपी तो पानी देविच बॉल करते हैं? पानी देविच बॉल करते हैं. अजी, तुसी पादो. एक पासे क्योंकि ऐसी गोपी पॉपकॉंस नो बीफ प्राइ करना है, ते मैं तेल गरम हों देली रख दिन्यों. है ना? हाँ जी. जिनना चिर गोपी ते त्यारी करांगे और ना चिर तेल गरम हो जएगा. चालो जी. गोपी एक पासे बॉल हों लाग गी है. अजी रखती है, ते दुझे पासे तेल गरम हो रहा है. चल्ण जी गोपी पोप कोप बहुत डिफरेंट रसिप्ट हाँ. जी, बहुत तो ही कि आ अजी. अच्प, आपने बहुत पसकी है. पूर लाई कर दे सी कारती हिया तो है फ्रेंड से ना दो भी है। त्युक्ति चलाँ जी तुसी अपने बारता दस्यों मुद्स है। ट्रश सब्सक्राइब वह टामोलतो मैं आप दो अपने गड़े ह्यूर। ज़से बड़ा दोसी बीटा परिवाज कॉन को और पर दोटर बेटा ग्रेंडी मेरा आजी तेनन बहुत सान्दात्वा जी इतन अब इसी देख देन जाए जो रेस्पी बड़ी प्लाई कर देया के दे आजी एंदे बनाओ फेर बहुत अच्य लग दोटर निला भी मरी इस नाधी खलान दे अधी है तक यह की थर्दा ग्रेंदी याने की दोटा ज्या ओँ बचकिन ते लुत अनुत थानो ता नुत थारे भी श्त थान ज़से अभर गाड़ा ज्चा लगदा था IT ते तक हम दोग दोड़ा कूशा मि मेरा आख बीन आफ दिन अगे हाल हाय नहो मेदल गाले ना जी मेदे वीच दिप करके हुन असी मेदा लवांगे जी मेदा लवांगे दस्या सनु में आमने एदे विच पामांगे नमग पामांगे एदे विच मिक्स्टर्प्स ते चम्मजदा चौथा इस्सा काले मिच पौडर अच्छा वैसे रचिपी तुसे अपने पोते नु बना के ख्वाई एदे विच पामांगे होना सी देही अच्छा चलंजी जी अगर पुछा जावे की तोडे व्यानू किने साल हो गए जी तेन जुलाई नी होई है मेर्जन वर्शी फोर्टी फाइफ येरो 45 जी बहुत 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 मुबार्का तौनू ते बहुत वदिया लग गया तौनू चुनकी कि तौडे व्यानू पंताली साल हो चुके है 45 जी ते इननों मिक्स कर देया दहीं ते चिली सॉइस ते मैध्ये विच मिक्स करते है नाल पाले नमक ते रेक बैटर तयार कर देया प्रेसिप पेज चैलन्जीर जी, तुसी स्वाद आगया प्रोग्राम देख दियो रेसिपीजी, एता बेने बतार लागया, ति स्वाद आगया प्रोग्राम है रेसिपीश चीटीजी? स्बस्ते रिफंद को यह वर सब्सेज़र्री और करा रिफ यह थैट yhte क्यार हो गया तेहुना सिखी करना है गोबी लेनी है गोबी दे टुकड़े देविच पामांगे मैदे ते दही वाले कोल्च गोबी साधी हाफ दन हो चुकी है इन्हों मेक्स करांगे चंगी तरह अचा चरंजीर जी जदो मामाने मुंडा व्याना हुंदा है तब बड़ा चा चाड़ जन् कोड़ी जिन्नित और बड़ा यह थे तौ अटेह अपने मुंडे दे व्यादेना को ऐसी मैमरी होज्ट हो म्याद होई करना जांगे मेलकुल जी वेलकुल जद बेटेद व्या हंदा है सारी महामान चाह होंदा है मेरे बेटे द व्या हूँ मैं पानिवार के पिऊं वो पानिवार बनने दिये माँ जभे बनना बननी बारी घड़े लोगी बात अच्छी अच्छी एदा बोध दिया में उंदी थे पानिवार के पीना was देना एक लोक रसमा बिच्छोईत्या थे और बैट कुछ यह मैदे दे और वीछ टिप में ते पाईये फिर उन देल तुसी फ्राइकरो मैं ब्रेड कर दियां डिप पेनानों वस एद्दी सारे ब्रेड क्रम्स लगा लगा के गोपी पॉपकॉन बनाले ने ते फेल इननों सोना जा सब करेंगे जान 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 बेड के गोपी पॉपकॉन मैं ते चलंजी जी ने मिलके बना ले यह ते देखो नाल रखी है असी शैजवान सॉस चिली सॉस ते गर्मा गरम गोपी पॉपकॉन ती यह पर मैं ना तो थोड़ा जा वेट कर वान एक क्योंकि मेरे दिमाग जीक सवाल है जो मेरे पर्सनल स्वाल में दिमाग जाए गए ते मिरे ना दोचा से लिया ने भी क्या सिगी जे कर तेरे किचन देविशना कोई ससा होगी ता उन्हों ए सवाल जरूर पुची जरी नुआ हुंदिया ने ते ससा इना थी जोड़ी ता नुपताई है शुरू थी तोड़ी जीवत न हुंदा हुनना तुसी तड़ी बारी है करो टेस्ट टे तोड़ी रेस्पी में बनाई है देख जया कि तवनों स्वाधान दाए के नहीं है पुण सब्सक्राइब करें तोड़ी रेस्पी खागे मिन भी स्वाद आया बहुत किस्पी है बहुत मज़दार थैंक यू चलंजीद जी थैंक इनी बदे रेसिपी गोपी पॉपकॉंस अनसां जी किती सश्रीकार जी सश्रीकार जी सश्रीकार सो एसी जी मेना चलंजीद जी जीना थे हस्बेंड ने रेटायर नेवी ओफिसर थे हो हैगेने जी एक फोजन ते ओना ने सिखाई सानू बहुत वधिया रेसिपी गोपी पॉपकॉंस ते ओना नाल गाल करके ना सची मिल्नूत एता लगे जिदा में अपनी नानी या दादी तुसी देखो ओना दी बहुत ही मज़ेदार सौखी ते स्वादिश जी रेसिपी जिदा नाम है गोपी पॉपकॉंस दा एक क्विक रीकेप नोट का लो साई रेस्पी सार इंग्रीडियंट सी परी फिर तो गोपी पॉपकॉंस बनान ली गोपी नू उबार लो हुन एक प पॉपकॉंस बन के तयार हैं ते चलो जी हुन बद देयां आज दे एपिसोर दे आकरी सेग्मेंट वाल जो की है किचन हैक्स यानि की रसोई दे नुस्के ते आज दा रसोई दा नुस्का ना बड़ा ही अलाग है बड़ा डिफरेंट है एदे विच कोई इंग्रीडियंट कोई लिफ जी हुँआ जब कोई लिफा आज बत्वेंट एकशर दिवींट यसुक्ति फो जी जोगें तो बड़ा अबन की ते एक या दो वाले आन तो बाद तुसी दुद्धनू बंद कार देंदेओ ठंडा कर देओ फ्रिच राख लंदेओ एद नहीं हुंदा जिमें कि एथे दुद्धे मलाई आ चुकी है बटे बहुत काट है अज हैक वीच में तो नहीं दसने कि जाधा मलाई किद्धा आन दिया है जाधा मलाई आन दिया कि जोदो तुसी एक वार चंगी तरा अबाले हुए दुद्धनू दुबारा थोड़ा जया गरम कर देओ ना ते उस तो बाद तुसी इसनू रूम टेमप्रेचर ते ठंडा करन तो बाद फिर फ्रिज वीच रख देओ ना ओदो आन दिया जी डबल मलाई जी यहां बिलकुल ए आजमाया हुए बहुत ही पुराना नुस्का है ते दुद्ध गरम हो चुका है बस एनू ठंडा करके हून मैं रखूंगी फ्रिज ते मलाई आएगी जी डबल सो एसी जी आज़ा कीचन है को मीत कर दिया तो नू पसंद आया हुएगा मंडे चलन जी जी जुड़े सी इस उमर दे विच भी देख्या उननों किना जादा शौंक है कुकिंग दा ते ओकिनिया सोनिया गलां करके रौनक लगा के गई नहीं से कर तुसी भी गलां करन दा शौंक रख देयो कुकिंग करन दा शौंक रख देयो ते आना चांदने हो टीवी जाओ कोई सोनी जी वदिया जी डिश बनाओ हां तुसी ओ डिश बनानी है जेडी हुन तक स्वाद आ गया दे किसे वी एपिसोर्ट मैं तो अनुन नहीं बनानी सिखाई होएगी नाहीं ओ रेसिपी होनी चाहिए जेडी एथे कॉमणर लेके आ चुके ने जैकर तो आड़ी अ नाम अपना नाम सारी डिटेल्स देनाल स्क्रीन ते दित्ते हुए नंबर ते उस्तो बाद जे तो अड़ी रेसिपी बहुत डिफ्रेंट होएगी डिश दा नाम काफी डिफ्रेंट युनीक होएगा अलग होएगा तथा नू मौका मिल सकते मेरे किसे वी स्पेशल वीक दे मंडे स्पेशल एपिसोड देविच आन्दा खुद एथे आकियो रेसिपी बना आन्दा मिन्नू भी समझा आन्दा ते साढ़े दर्ष्टकानू भी मैं हुनता नू मिलूंगी अगले एपिसोड देविच नमी डिशी स्तिन्नमे किचन हैक्स दिनाल देख दिरो स्वाधा गया सश्याता